नोटबंदी एक ऐतिहासिक बेवकूफी, कांग्रेस महाधिवेशन में बोले मल्लिकार्जुन खरगे। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में आज कांग्रेस के महाधिवेशन का दूसरा दिन है। महाधिवेशन के दूसरे दिन कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे ने तिरंगा फहराया। साथ ही महाधिवेशन में सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका भी पहुँचे हैं। इस मौके पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे ने राहुल गांधी की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने संघर्ष की मशाल जलाई और असंभव को संभव किया। इस दौरान मल्लिकार्जुन खरगे ने कहा कि नोटबंदी एक ऐतिहासिक बेवकूफी थी, जिससे देश के छोटे मझौले कारोबार बर्बाद हो गए। कांग्रेस अध्यक्ष ने इसी के साथ कहा कि एक सामान्य इंसान कांग्रेस का अध्यक्ष बना। राहुल गांधी ने उम्मीद की रोशनी जगाई। पचासीवें महाधिवेशन में दिए गए अपने भाषण में कांग्रेस अध्यक्ष ने केंद्र सरकार पर देश को तोड़ने का षड्यंत्र रचने का आरोप लगाया और दावा किया कि सरकार में बैठे लोगों का डीएन गरीब विरोधी है। उन्होंने मोदी सरकार पर नफरत का माहौल, महँगाई, बेरोजगारी और राष्ट्रीय सुरक्षा की स्थिति को लेकर तीखा प्रहार किया। खरगे ने विपक्षी एकजुटता की पैरवी करते हुए कहा, हम भारतीय जनता पार्टी को पराजित करने के लिए एक ठोस विकल्प देने के मकसद से समान विचार वाले दलों के साथ तालमेल करना चाहते हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि देश के प्रजातंत्र को तोड़ने का षड्यंत्र रचा जा रहा है और कहा कि इसके खिलाफ आंदोलन करना होगा। खरगे ने कहा, आज सत्ता में बैठे लोग जनता के अधिकारों पर हमला बोल रहे हैं। आज सबको सेवा, संघर्ष और बलिदान सबसे पहले हिंदुस्तान का संकल्प लेना होगा। खरगे ने कहा कि आज देश सबसे मुश्किल दौर से गुजर रहा है। उन्होंने दावा किया कि इस महाधिवेशन को रोकने के लिए भाजपा सरकार ईडी का छापा मरवाया। खरगे ने दावा किया कि विदेश मंत्री एस जयशंकर का ये बयान बड़ी नाकामी है कि चीन एक बड़ी अर्थव्यवस्था है और उस पर हमला नहीं कर सकते। खरगे ने कहा, आज मैं बेहद भावुक हूँ क्योंकि आप सभी उस गौरवशाली विरासत की नुमाइंदगी कर रहे हैं जिसे हमारे महान नेता ने अपने समर्पण से सींचा। उन्होंने राहुल गांधी का आभार जताते हुए कहा, भारत जोड़ो यात्रा की रोशनी पूरे देश में फैली है। राहुल गांधी ने असंभव को संभव कर दिखाया। कांग्रेस के महाधिवेशन में पहले दिन फैसला लिया गया कि कांग्रेस कार्य समिति के लिए चुनाव नहीं होगा। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे सीडब्ल्यूसी के सदस्य का नामांकन करेंगे। इस बात की उम्मीद है कि संगठन में एससी, एसटी, महिलाओं और युवाओं को ज्यादा तरजीह दी जाएगी। वहीं देश भर में जातीय जनगणना की मांग की गई है। कांग्रेस अधिवेशन में जयराम रमेश ने कहा कि सभी जातियों को उचित प्रतिनिधित्व मिले, इस लिहाज से जातिगत जनगणना अब समय की मांग है।